नमस्कार, आज मैं आपको प्रेम विवाह के लिए कुछ मंत्र और उपाय बताने जा रही हूँ। यह बात सच है कि हजारों साल पहले भी इस धरती पर प्रेम विवाह होते थे और कई बार तो प्रेमी की प्राप्ति के लिए मनुष्य तपस्या पर भी बैठे थे। तो जब वह लोग भगवान को प्रसन्न करके प्रेम विवाह कर सकते थे तो आप भी मंत्रों के जाप से भगवान को खुश करके अपने दुखों का अंत कर सकते हैं। पर प्रेम एक सच्ची भावना है, आकर्षण और वशीकरण से कहीं अधिक ऊपर है। अगर आपका किसी के प्रति सच्चा प्यार है और सामने वाला भी आपकी ही तरह सच्ची भावना रखता है तो यह उपाय आपके लिए हैं। वे लोग जो किसी को ज़बरदस्ती अपना बनाना चाहते हैं उनके लिए यह उपाय असरकारी नहीं है। और एक बात, Love Marriage को आदर्श बनाने के लिए दिल और दिमाग का संतुलन बहुत ज़रूरी है। इस बात का ध्यान रखें कि जिससे आप प्यार करते हैं वो आपको किसी धोखे में तो नहीं रख रहा। प्रेम विवाह करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जिसे जीवन साथी बनाने का फैसला किया है उसके बारे में आश्वस्त हो जाएं कि वो आपके लिए सही है या नहीं। अपने माता-पिता से कभी ना छिपाएं, उसके और उसके परिवार के बारे में पूरी जानकारी अपने माता-पिता को दें, इससे भविष्य में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए जानते हैं मंत्रों और उपायों के बारे में। अब पहला जो मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ उसके लिए भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने बैठ जाएं, एक दीपक जला लें, कुछ प्रसाद अर्पित करें। जिससे आप प्यार करते हैं उसका मन में ध्यान रखते हुए ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः मंत्र का जाप शुरू करें। जाप के लिए स्फटिक की माला का प्रयोग करें। शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार से शुरू करके इस मंत्र का रोज तीन माला जाप करें। हो सके तो तीन महीने तक हर गुरुवार को मंदिर में प्रसाद चढ़ाएं और विवाह की सफलता के लिए प्रार्थना करें। कन्या अपने हाथों में हरी चूड़ियां पहने और गुरुवार के दिन पीले वस्त्र पहनकर लक्ष्मी नारायण की पूजा करे और अपनी इच्छा भगवान को बताए। ऐसा करने से छः महीने के अंतराल में प्रेम विवाह का योग बनना शुरू हो जाता है। अगर आप प्रेम विवाह के इच्छुक हैं तो आप भगवान शिव के स्वरूप शिवलिंग का शहद से रुद्राभिषेक करें। भगवान शिव की कृपा से आपको मनचाहा जीवन साथी अवश्य मिलेगा।
सोमवार या सोलह सोमवार का उपवास रखकर भगवान शिव और माता पार्वती का विधिवत पूजन करने से प्रेम विवाह में सफलता मिलती है। प्रत्येक सोमवार को नहा धोकर सुबह दूध मिले गंगा जल को शिवलिंग पर चढ़ाएं। ओम सोमेश्वराय नमः बोलते हुए शिवलिंग के सम्मुख रुद्राक्ष की माला से इसी मंत्र का एक माला जाप करें। इस उपाय को करने से प्रेम विवाह में सफलता मिलती है। रोजाना शिव चालीसा का पाठ करें। शिवलिंग पर रोजाना जल और बेल पत्र चढ़ाएं ताकि भोलेनाथ आपसे प्रसन्न होकर आपको मन चाहा जीवन साथी दें। यदि आप किसी से बहुत प्रेम करती हैं और उसे जीवन साथी के रूप में पाना चाहती हैं तो माता पार्वती के समक्ष रामचरितमानस की इस चौपाई का पाठ करें। इस उपाय को अचूक माना जाता है। तो भगवान सकल उरबासी, करी मोहि रघुवर के दासी, जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, सो तेहि मिले न कछु संदेहु। रामचरितमानस में यह प्रसंग बाल कांड का है, जिसके अनुसार प्रभु श्री राम को देखकर सीता जी उनसे विवाह करने की कामना के लिए देवी पार्वती के मंदिर जाकर इस चौपाई को पढ़ते हुए माँ पार्वती से भगवान राम को वर के रूप में प्राप्त करने की कामना की थी। माँ दुर्गा की उपासना करने और उनके मंदिर में लाल रंग की ध्वजा चढ़ाने से भी प्रेम विवाह में आ रही रुकावटें दूर होंगी। इसके अलावा एक अच्छा और मनचाहा जीवन साथी पाने के लिए गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित रामचरितमानस में शिव पार्वती विवाह के प्रसंग को प्रतिदिन मगन होकर पढ़ना चाहिए। यह उपाय अत्यंत सरल है। बस आपको पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ इस पाठ को करने के साथ मन चाहे जीवन साथी की कामना करनी चाहिए। प्रेम विवाह करने के इच्छुक युवक युवतियां तुलसी की माला से रामचरितमानस की इस चौपाई का भी नित्य 108 बार जाप कर सकते हैं। सुनु सिय सत्य असीस हमारी, पूजे ही मन कामना तुम्हारी। केले के वृक्ष की पूजा करें। गुरुवार को केले के वृक्ष के सामने गुरु के 108 नामों का उच्चारण करने के साथ शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए तथा जल भी अर्पित करना चाहिए। मन चाहे जीवन साथी का नाम लेकर कामना करें। जिन लोगों के प्रेम विवाह में अड़चन आ रही है तो वो गुरुवार के दिन नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर स्नान करें। भोजन में केसर का सेवन करने से विवाह के आसार बढ़ते हैं। विवाह के लिए पीले रंग का विशेष महत्व है। पीले वस्त्र धारण करने से विवाह के शुभ योग बनने लगते हैं। हमेशा बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहें तो आपके विवाह की मनोकामना शीघ्र पूरी होती है।
जल्दी विवाह करना चाहते हैं तो गुरुवार को गुड़ के साथ चने की दाल गाय को खिलाएं। मंगल दोष के कारण भी प्रेम विवाह में अड़चन पैदा होती है। अगर प्रेमी जोड़ों में से कोई एक मांगलिक है जिसके कारण प्रेम विवाह में परेशानियां आ रही हैं तो विवाह के लिए पुनः विचार करें, नहीं तो मंगल दोष का तत्काल निवारण जरूर ही कर लें। अब मैं आपको कुछ और उपाय बताती हूँ। आप हर मंगलवार को किसी भी माता रानी के मंदिर में जाइए, उनको गुलाब का फूल चढ़ाएं और उनसे मन ही मन प्रार्थना कीजिए कि हे माता, मेरा विवाह उस व्यक्ति से करवा दीजिए जिससे मैं प्रेम करती हूँ। नौ मंगलवार के बाद आप देखेंगे कि आपके जो घर वाले कल तक आपकी बात नहीं मान रहे थे वह आपकी बात पर राजी होंगे और आपका विवाह वह उसी लड़के से करवाएंगे जिससे आप सचमुच में विवाह करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, जब आप गुलाब के फूल माता रानी के समक्ष चढ़ा रहे हैं तब फूलों में अपने प्रेमी का नाम अवश्य लिख दें ताकि आपकी मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए। दूसरा उपाय यह है कि बृहस्पतिवार के दिन सुबह जल्दी उठकर आपको हल्दी वाली रोटियां बनानी है और उन रोटियों को गाय को गुड़ के साथ खिलाना है। इतना ही नहीं, जब भी आप गौ माता को रोटी खिलाएं तब उनके कान में धीरे से उस व्यक्ति का नाम बोलें जिस व्यक्ति से आप प्रेम करते हैं। यह उपाय आपको तब तक करना है जब तक आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो जाती। एक और उपाय है जो आपकी प्रेम विवाह की इच्छा को पूरा करेगा। आप जहां पर सोते हैं उस स्थान पर किसी भी शुक्रवार के दिन आठ छुहारों को लाकर रख दीजिए। इन छुहारों को आपको सिरहाने रखना है। फिर अगले दिन सुबह यानी कि शनिवार को नहा धोकर साफ कपड़े पहनकर इन छुहारों को अपने सिर के स्थान से उठाकर बहते हुए पानी में अपने प्रेमी का नाम मुंह से उच्चारण करते हुए बहा देना है। थोड़े ही दिनों में आप देखेंगे कि आपको अपने कार्य में सफलता मिलती नजर आएगी। अगर क्षमता हो तो प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन किसी गरीब को दान दक्षिणा करके पुण्य कमाएं और अच्छा वर पा सकते हैं। अब दान में ज़्यादा से ज़्यादा पीले वस्त्रों का दान करें एवं साथ में पांच इलायची भी दें। अगर आप प्रत्येक पूर्णिमा के दिन वट वृक्ष की 108 बार परिक्रमा कर सकती हैं तो ज़रूर करें, क्योंकि यह उपाय भी उस व्यक्ति के साथ आपका विवाह संबंध करवा सकता है जिससे आप प्यार करते हैं। यदि आप मनचाहा वर पाना चाहती हैं तो तेरह दिनों तक लगातार बिना रुके पीपल के पेड़ पर आपको रोजाना जल चढ़ाना होगा। इससे आपको जल्दी ही परिणाम मिलेगा। कुछ बातों का ध्यान रखें, एक दूसरे को नुकीली या काले रंग की कोई वस्तु कभी ना दें, इससे संबंध खराब होने की संभावना होती है।
लाल, गुलाबी, पीले और सुनहरे पीले रंग की वस्तुओं को उपहार में देना अत्यंत श्रेष्ठ माना गया है। हीरा भेंट करना भी बहुत शुभ होता है। हीरे के स्थान पर अमेरिकन डायमंड भी उपहार में दे सकते हैं, लेकिन याद रहे वह काला या नीला ना हो। कन्या अधिकतर अपने हाथों में हरी चूड़ियां तथा प्रत्येक गुरुवार को पीले और शुक्रवार को सफेद वस्त्र पहने। प्रेमी युगल को शनिवार और अमावस्या के दिन नहीं मिलना चाहिए। इन दिनों में मिलने से आपस में किसी भी बात पर विवाद हो सकता है। एक दूसरे की कोई भी बात बुरी लग सकती है तथा प्रेम संबंधों में सफलता मिलने में संदेह हो सकता है। प्रेमी युगल को यह प्रयास करना चाहिए कि शुक्रवार और पूर्णिमा के दिन अवश्य मिलें। जिस शुक्रवार को पूर्णिमा हो वह दिन अत्यंत शुभ रहता है। इस दिन मिलने से परस्पर प्रेम बना रहता है, जो कि प्रेम विवाह के लिए बहुत ज़रूरी है। खाना खाने से पहले थोड़ा अनाज या दाने पक्षियों को ज़रूर डालें। अब अगर आप भी प्रेम विवाह में सफलता ना मिलने से परेशान हैं तो जो मंत्र और उपाय बताए हैं उनकी मदद से ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। जो मंत्र का जाप या उपाय आप कर सकते हैं करें। आप ज़रूर अपने प्रेमी के साथ एक सुनहरी ज़िंदगी जीने के सपने को साकार कर सकेंगे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।